Hello students, today we are going to discuss your fourth chapter, The City Mouse and the Country Mouse of your English literature book. What are the difference between life in the city and in the village? बच्चों आज हम पढ़ेंगे कि सिटी की लाइफ और विलेज की लाइफ में क्या डिफरेंस है। जैसे कि आप इस पिक्चर में देखिए, आप दो माइस हैं, ठीक है, दोनों एक शहर में रहता है, एक गांव में रहता है। इन दोनों की लाइफ में क्या-क्या डिफरेंस है। Now start the chapter. The country mouse lived in the country. His cousin the city mouse lived in the city. Country mouse जो था, था वो गांव में रहता था। यहाँ पे कंट्री गांव के लिए यूज़ किया गया है, ठीक है। और उसका कज़न सिटी माउस वो सिटी में रहता था। One day the country mouse invited his cousin the city mouse to come and visit him. एक दिन कंट्री माउस ने अपने कज़न भाई को, कज़न को गांव आने के लिए इनवाइट किया। The city mouse travel to the country in a bus hidden under a seat. City mouse ने गांव का सफ़र एक बस में सीट के अंदर छिप कर किया। He reached the city, sorry country in the afternoon. वो गांव दोपहर में पहुंचा। His cousin was very happy to see him. उसका कज़न था, ने उसको देखकर, उसको देखकर बहुत खुश हुआ। The country mouse and the city mouse roamed around in the country the whole day. Country mouse और सिटी माउस दोनों पूरे दिन गांव के चारों तरफ घूमते रहे। At the end of the day they sat down for a meal of a few kernels of corn and couple of dry berries. उसके बाद उन दोनों ने एक, ए, खाने के लिए बैठे। उनके पास कुछ मक्के के दाने और कुछ बेरीज थे। The city mouse was greatly disappointed with the meal. जो सिटी माउस था वो बहुत ही निरा-, इस खाने से बहुत ज़्यादा निराश हुआ। Dear cousin, said the city mouse, you hardly have anything to me to eat. City mouse ने, कंट्री माउस से कहा कि डियर कज़न, आपके पास खाने के लिए कुछ ही है। Even the ant has a better meal. इससे ज़्यादा अच्छा जो एंट होती हैं उसके पास अच्छा खाना है। Please come with me to the city. कृपया मेरे साथ सिटी चलो। He will eat rich food fit for a king. वहाँ पे हम जो राजा के महाराज के लिए खाना अच्छा होता है वो हम खाएंगे। So the country mouse left with his cousin for the city. इसलिए जो कंट्री माउस था वो अपने कज़न के साथ वहाँ से चल पड़ा। In the city the city mouse took his cousin to an alley. City में जो सिटी माउस था अपने कज़न को एक कहाँ पे ले गया, स्ट्रीट में, नैरो पतली सी स्ट्रीट में लेके गया। There lay before them a splendid feast. वहाँ पे बहुत सारे, स्प्लेंडेड क्या होता है, बहुत ग्रैंड वे में फीस्ट रखा हुआ पड़ा, अ, रखा हुआ था। The country mouse Could not believe his eyes. Country mouse ने अपनी आँखों पे विश्वास नहीं हो रहा था। He had never seen so much food in one place. उसने इससे पहले एक जगह पे इतना सारा खाना नहीं देखा था। There was bread, cheese, fruit, grain of all kind of laying around in the alley. वहाँ पे उसने उस स्ट्रीट में कई प्रकार के ग्रेन्स, ब्रेड, चीज़, फ्रूट सब कुछ वहाँ पे लगाया हुआ था। The two mice settle down to enjoy their wonderful dinner. दोनों जो चूहे थे वो खान एक अपने वंडरफुल डिनर के लिए बैठे। They had barely begun when a cat came up to them. वो जैसे ही अपना खाना स्टार्ट करने लगे तो वैसे ही एक की कैट जो थी वो वहाँ आ गई। The two mice ran away and hid a small uncomfortable hole. दोनों जो चूहे थे वो दौड़े और एक छोटे से अनकंफर्टेबल होल में छिप गए। When the unwelcome visitor left, the mice came out of their hole. जब जो बिन बुलाया जो मेहमान था, विजिटर था, वो वहाँ से चला गया तो दोनों चूहे वहाँ से होल से बाहर आए। They went back to their feast. वे वे दोबारा अपने खाने के पास गए। But before they could start eating properly, another visitor, this time a fierce looking dog, came near them and growled. जब वो अपना खाना अपने खाने के पास पहुँचे और जैसे ही वो खाना स्टार्ट कर रहे थे वैसे ही एक दूसरा विजिटर जो था, जो बहुत ही भयानक डॉग था, वो उनके पास आकर ग्रॉल गुर्राने लगा। The two little mice ran back to the hole. जो दोनों चूहे थे वो फिर से होल में जाकर छिप गए। Dear cousin, said the country mouse to the city mouse. Country mouse ने अपने दो भाई सिटी माउस से कहा, you do indeed live in a place with a lot of food. आपको यहाँ पे बहुत सारा खाना मिलता होगा। But I am going back to the country where I can enjoy my dinner in peace. उसने कहा, लेकिन मैं अपने गांव वापस जाना चाहता हूँ। क्यों? क्योंकि मैं वहाँ पे अपना खाना इंजॉय कर सकता हूँ। गुड बाय। बच्चों, यहाँ पे जो कंट्री माउस था वो अपने गाँव क्यों जाना चाहता था? क्योंकि वहाँ पे वो अपना खाना पीसफुल एंजॉय कर सकता था, शांति से एंजॉय कर सकता था। तो गांव की लाइफ क्या कैसी होती है? शांति शांतिपूर्ण होती है। और जो शहर की लाइफ होती है वो बहुत ही ज़्यादा बिजी लाइफ होती है। ठीक है, थैंक यू.